नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कमल ककड़ी का पुलाव। कमल ककड़ी वैसे काफ़ी कम लोगों को पसंद आती है, पर सच्ची में आज मैंने जो इसका ये पुलाव बनाया है ना, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे ऐसे ही खाएं, दही के साथ खाएं, रायते के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लगता है। काफ़ी झटपट से भी बन जाता है, प्रेशर कुकर में बनाया। आप देख सकते हैं कितना खिला खिला और मज़ेदार बना है और ये घर में सभी को पसंद आएगा। तो चलिए बिल्कुल भी देर नहीं करते हैं, इसे हम बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए गैस को ऑन कर लेना है, इसके ऊपर कुकर रख देंगे और इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच तेल। जैसे गर्म हो जाएगा तो इसके अंदर हम जीरा डाल देंगे थोड़ा सा, और साथ ही साथ एक दालचीनी का टुकड़ा डाल दिया है, तीन मैंने लौंग डाल दिए, एक साबुत सूखी लाल मिर्ची को तोड़कर डाल दिया है और दो लंबे कटे हुए प्याज डाल दिए हैं, मीडियम साइज़ के थे। हल्का सा इसे भून ले। उसके बाद दो कटी हुई हरी मिर्ची, एक तेज पत्ता डाल दे और इसे अच्छे से भूने। इसे एकदम आपको लाल नहीं करना है, थोड़ा सा ही लाल करना है। देखिए इतना ज़्यादा नहीं कीजिएगा, बस इतना ही करना है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे एक टमाटर कटा हुआ और इसे भी थोड़ा सा भून लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं भूनने के बाद मसाले में डालेंगे आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक। अब इन सबको हम अच्छे से एक बार मिला लेंगे। मिलाने के बाद मैंने यहाँ पर ले ली थी कमल ककड़ी। ये मैंने एक कप जितनी ली थी, इसे मैंने छील कर अच्छे से पानी से वॉश किया है तीन से चार, और इसे इस तरह से काट लिया है। डालने के बाद एक से दो मिनट तक इसे भूनना है। उसके बाद इसके अंदर आपको डाल देने एक कप चावल। चावल को दो से तीन पानी से अच्छे से वॉश कर लीजिए, डाल दीजिए। दो कप पानी डालना है, थोड़े से धनिया के पत्ते डाल देने हैं और अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। अब कुकर का ढक्कन देते हुए इसे हमें दो सीटी आने तक पकाना है। एक कप चावल में दो कप पानी डालना है प्रेशर कुकर में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो सीटी आ गई है, पूरा प्रेशर ख़त्म हो गया है और देखिए एकदम बढ़िया सा लजीज हमारा ये कमल ककड़ी का पुलाव तैयार है। तो इसे एक बार तो ज़रूर ट्राई कीजिए, घर में सभी को पसंद आएगा। इसे दही के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लगता है। और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you for watching.